हाँ बच्चों, एनोड किरणों की खोज को समझते हैं, इनको कैनाल किरणें भी कहा जाता है। कुछ नहीं था, परफोरेटेड कैथोड अर्थात छिद्रदार कैथोड को यूज करते ही यहां भी फ्लैश दिखने लगा। बाद में रिसर्च की गई तो इनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज पहले वाली कैथोड किरणों से मैच करती है, चक्री को घुमाना, छाया बनाना वगैरह वगैरह। अंतर क्या है, देखो आपकी जो कैथोड किरणें थी पहले वाली, वो उसके लिए ई अपॉन एम आवेश बटा द्रव्यमान का मान सभी गैसों के लिए सेम आता है। यहाँ पे आवेश बटा द्रव्यमान का मान सभी गैसों के लिए अलग-अलग आता है। तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस था। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जब आप वहां पे पावर दे रहे हो तो आपके गैस के अंदर से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं और साथ में आयन बन रहा है। अब जो इलेक्ट्रॉन है वो है एक्चुअल में कैथोड किरणें, सभी गैसों में से सेम इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, पर जो आयन बन रहा है साथ में वो है कैनाल किरणें, ये वाली, तो वहां तो डिफरेंस आएगा क्योंकि हर गैस का आयन जो है वो अलग-अलग होता है। बाद में समझ में आया कि हाइड्रोजन के लिए ये मान सबसे ज्यादा आता है क्योंकि H प्लस एक्चुअल में एक प्रोटॉन ही है।